उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष तेजपाल प्रमुख को जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करते हुए परिवार के छह वर्षीय मासूम सहित थाना धोलाना क्षेत्र के एक गांव निवासी हसीन चौधरी नामक युवक द्वारा जान से मारने की धमकी देने का मामला प्रकाश में आया है, जिसके बाद समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष सहित तमाम पार्टी कार्यकर्ताओं ने एकत्रित होते हुए आरोपी युवक के खिलाफ थाना हापुड़ नगर कोतवाली में तहरीर देते हुए कानूनी कार्रवाई की मांग करते हुए सुरक्षा की मांग की है। शिकायत मिलते ही पुलिस द्वारा भी मुकदमा पंजीकृत कर आरोपी युवक को तत्काल हिरासत में लिया गया है। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष तेजपाल प्रमुख ने बताया कि विगत समय में हसीन चौधरी नामक युवक द्वारा अपने एक साथी के साथ ऑफिस पर आकर उनसे उन्हीं के द्वारा अवैध रूप से बनाए गए उनके लेटर पैड पर जबरन प्रत्याशित घोषित करने की मांग की गई, जिसको उन्होंने पार्टी हाई कमान द्वारा कोई भी प्रत्याशी घोषित होने की गाइडलाइन जारी न होने एवं लगातार काफी समय से विपक्ष के चलते चल रहे आंदोलन में उनके न दिखाई देने की बात कहते हुए हस्ताक्षर करने से मना कर दिया, जिसके बाद गुस्साए हसीन चौधरी नामक युवक ने जिस समय वह किसान जागरूकता साइकिल रैली का समापन कर पार्टी ऑफिस पर पहुंचकर पार्टी के कार्यकर्ताओं से बातचीत कर रहे थे तो उन्हें एवं उनके छह वर्षीय मासूम तक को जान से मारने की धमकी जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करते हुए दी गई, जिसकी शिकायत उन्होंने पुलिस से कर दी है और पुलिस आरोपी युवक को गिरफ्तार कर कानूनी कार्रवाई कर रही है।
देखिए, ये हसीन और शहजाद नाम के दो व्यक्ति हैं जो 10 अगस्त 2020 को यहाँ कार्यालय पर आए और एक फर्जी मेरा लेटर पैड तैयार करवाकर और फर्जी मोहर लगाकर वार्ड नंबर 17 से जिला पंचायत के प्रत्याशी की घोषणा करने के लिए मेरे साइन कराने को मुझे बाध्य कर रहे थे, जिसको मैंने अभी मना कर दिया, क्योंकि अभी हमारी पार्टी की गाइडलाइन नहीं आई है, अभी वार्डों का आरक्षण क्लियर नहीं है, उसी को लेकर ये मेरे ऊपर और भी एक दो बार दबाव बना चुके हैं।
वहीं समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता अधिवक्ता अनिल आजाद ने बताया कि सत्ताधारी पार्टी समाजवादी पार्टी द्वारा किसानों के हित में चलाए जा रहे आंदोलन से बौखला गई है और आरोपी युवक से सांठगांठ कर ऐसे कृत्य करते हुए पार्टी को रोकने का काम कर रही है, जिसने ना तो पार्टी का आंदोलन ही कमजोर होगा और ना ही जिलाध्यक्ष को दी गई धमकी से जिलाध्यक्ष सहित कोई भी पार्टी कार्यकर्ता भयभीत होगा। INBCN NEWS के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।